नवश्का दोस्तों आज की वीडियो में आपका भभबस वाकित है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि अगर आप एक working professional है या आपकी एक full time job है तो वहाँ पे आप stock market में trading किस तरीके से कर सकते हैं यहाँ पे काफी दर्शकों की मुझे queries आती है और दोस्त था stock market से trading के दौरा दूसरा था मैंने एक blog start किया था 2011 में नितिन भाटिया.in जहां से मुझे कुछ income हो जाती थी एक चीज़ मैं आपको clarify करना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप एक full time job में है तो day trading आपके लिए नहीं है क्योंकि यहाँ पे हो सकता है अगर आप day trading करें तो आप अपनी existing source of income जो कि primary source है जौब उसके उपर कोई ना कोई खत्रा मोल ले ले नौर्मल यह ऐसा देखा गया है दोस्तों कि हम क्या है कि एक दूसरी source of income generate करने के चक्कर में अपना जो primary source है उसके उपर कोई ना कोई problem create कर लेते हैं तो ऐसा बिलकुल नहीं होना चाहिए income generate कर सकते हैं stock market में trading करके आप उसके बारे में सोचिए कहने का मतलब यह है कि आपका जो office का काम है वो सफर नहीं होना चाहिए अब आप कहेंगे कि भई अगर हमारा office का काम सफर नहीं होना चाहिए तो हमें तो time ही नहीं मिलता हम पूरा दिन office में busy रहते हैं दोस्तों ऐसा नहीं होता तो यहां पर काफी सारी studies की गई हैं जिनके अंदर पाया गया है कि जो average Indian है जो working professional है वो normally 8-9 घंटे office में spend करता है लेकिन उसके अंदर केवल productive hours जो हैं वो 4 घंटे 50 minute के आसपास ही होते हैं तो जो बाकी का समय होता है दोस्तों 3 घंटे 10 minute का वो आपके unproductive task या unprodu productive कामों में जाता है तो दोस्तों जब मैं job करता था इस चीज को मैंने accept किया हम चाहे अपने boss के सामने accept नहीं करेंगे लेकिन यह fact है कि हम अगर 8 घंटे काम करते हैं तो उसमें 3 घंटे के आसपास जो समय है वो हमारा unproductive task में जाता है तो दोस्तों वहां पे हम उस समय को कैस यूटिलाइस कर सकता है परसनल समय को किस तरीके से यूटिलाइस कर सकता है तो इन सभी बातों की चर्चा हम आच के इस वीडियो में करेंगे इसके लावा दोस्तों मैंने देखा है कि काफी दर्शक कहते है या ऐसा माना जाता है कि अगर आप job में है तो आप stock market में प्रशे के कारण को जानना जरूरी है अगर आप उस कारण को fix कर लेंगे उसको solve कर लेंगे तो वहाँ पे आप definitely stock market trading में भी मुनाफ़ा कमा सकते हैं अपनी job के साथ तो वो कारण क्या है वो मैं वीडियो के last में बताऊंगा लेकिन पहले हम जानेंगे 7 ऐसी tips, 7 ऐसे points जिनक तक जरूर देखेगा समय आपकी screen पे visible है आप नीचे दिखाएगे लालन के subscribe बटन को भी दबा सकते हैं उसके साथ दिखाएगे bell notification को click करना मत भूलेगा ताकि जब भी कोई नया video upload हो उसकी notification आपको अपनी app या email के उपर मिल जाए तो दोस्तों आपे पहला जो step या पहली जो tip है वो ये कि आप जितने भी unproductive काम है उनकी एक list बनाईए दोस्तों ये बहुत मुश्किल काम होता है क्योंकि पहला step हमेशा मुश्किल होता है लेकिन ये आपको करना पड़ेगा हो सकता है हम इस चीज़ को realize ना करें कि ये जो काम है ये unproductive है लेकिन बहुत सारे ऐसे काम होते हैं दिन के अ एक घंटे के break की कोई आवशकता नहीं होती लंच में 15-20 मिनट sufficient होते हैं तो वहाँ पर बाकी के 40 मिनट utilize किये जा सकते हैं किसी और काम में इसके लावा अगर आप personal life में देखेंगे तो वहाँ पर भी काफी सारे unproductive tasks होते हैं अगर आप उनकी list बना ले तो वहाँ पर आप उनके उपर काम कर सकें दोस्तो एक चीज का हमेशा ध्यान रखिए कि long term gain के लिए हमेशा आपको short term pain उठानी पड़ेगी अब दोस्तो हमें काफी मज़ा आता था कि जब हम lunch के अंदर बैठे होते थे gossip होती थी office politics होती थी उन बातों में हमें काफी मज़ा आता था लेकिन ज वहां पे मेरे पास काफी समय बच जाता था तो जब आप unproductive task की list बनाएंगे तो वहां पे आपको काफी बाते clear हो जाएंगी कि कहां कहां पे आप समय सेव कर सकते हैं दोस्तों आप दूसरी tip आती है कि अगर आप चीजों को plan करेंगे आप एक plan के हिसाब से चलेंगे तो व पहले या आप उसको शाम को कर सकते हैं जब market बंद हो जाती है तो मैं office में क्या करता था दोस्तों जो भी मेरी meetings होती थी जितने भी meetings होती थी मैं normally कोशिश करता था कि वो सारी meetings मेरी जब market open है उस समय में complete कर लो ताकि जब market बंद हो उसके बाद जो समय बचेगा मेरे पास उ दोस्तों office का काम सफर नहीं होना चाहिए यह मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ तो आप इस तरह किसे plan करिए कि अगर आप दिन में 5 meetings हैं आपकी सुबह से लेके शाम तक तो normally कोशिश करिए कि वो सारी meetings आप 3-3 बज़े तक निपता लें ताकि आप उसके बाद जो है अपना stock market की learning से संबन देती है अगर आप कोई analysis करना चाहते हैं आप उसको कर सकते हैं तो दोस्तों जब आप चीजों को plan करेंगे तो आपका mind अपने आप समय को किस तरीके से बचाया जाए उस तरफ दोड़ना शुरू कर देगा तो आप यहां पे plan करके ही समय को बचा सकत करना है यह अपने blog के उपर भी focus करना है तो दोस्तों वहां पे मैंने अपने social media के सारे personal accounts को delete कर दिया तो दोस्तों उस समय मैंने देखा कि मेरा दिन का 2 या 3 घंटे का जो समय है वो social media पे जाधा वैतीत होता था उस समय दोस्तों SMS भेजे जाते थे जिस समय कि मैं बात कर रह पहली social media platform थी तोस्तों उस समय मेरे जितने भी social media के account से मैंने उन सब को delete कर दिया था आज की date में भी मेरा कोई भी social media के उपर personal account नहीं है मेरे whatsapp में कोई भी ऐसा group नहीं है जहां पे मेरा समय वेयर्थ होता हूँ केवल वही groups हैं जहां पे मुझे सीखने को मिलता है जहां पे members के लिए इसके लावा मैं और किसी भी family group में नहीं हूँ इसके लावा मैं और किसी भी school के या college के group में नहीं हूँ क्योंकि दोस्तों यहां पे अगर आप उन groups को join करते हैं जाने अन जाने आप दिन में 2 या 3 घंटे waste ज़रूर करेंगे तो हाँ पे कुछ भी productive नहीं हो रहा अब यहां पे हो सकता है कुछ दर्शक offended हो जाएं कि भी हमें मनोरंजन भी चाहिए हम social animal हैं हमें यहां पे socialize करना चाहिए दोस्तों देखे socialize करने का तरीका होता है कि आप one to one socialize करिए social media के उपर socialization का मुझे कोई औचित्ते नहीं दिखता वो केवल एक समय वेर्थ करना है तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको का हमेशा आप यह देखे कि यह काम productive है या unproductive मेरे हिसाब से जितना समय आप social media पे वेर्थ करते हैं वो आपका एक unproductive task है unproductive time है उसको आप इस्तमाल कर सकते हैं मैंने काफे लोगों को देखा है कि पूरा दिन वो whatsapp group पे लगे रहते है या social media पे लगे रहते हैं फिर आप उनसे पूछें कि कोई हमें काम करना चाहिए या ये काम रह गया या वो काम करना है तो उनके पास एक ही बहना होता है कि हमारे पास तो समय नहीं है तो वो जो समय व्यर्थ करते हैं social media पे उसको वो unproductive काम नहीं मानते वो उनको लगता है कि ये उनकी life का एक हिस्सा है देखे हर किसी की अपनी अपनी सोच है अपना अपना सोचने का तरीका है मैं केवल आपको अपना experience बता रहा हूँ और दोस्तों ऐसा नहीं कि कोई यहां पे मेरा बहुत बड़ा नुकसान हो गया अगर मान लिजे मैं किसी social media platform पे जाग रहा होता हूँ वो मेरा productive कामों में जाए unproductive task जो है जिनके अंदर हमें कुछ भी नहीं मिल रहा उनको cut करना चीए मनोरंजन के लिए आप अपना एक time fix कर लिजे कि दिन में आप आदा घंटा या एक घंटा या हफ्ते में इतने घंटे आप मनोरंजन पे व्यतीत करेंगे मनोरंजन भी important है लेकिन उसको एक time limit के अंदर bound करेंगे social media में मैंने देखा है कि आप उस चीज़ को time limit में bound नहीं कर सकते जिन लोगों को addiction है social media की ये एक तरह की addiction है वो उसको छोड़ नहीं पाते पहले वो दिन में 2 घंटे वियर्थ करेंगे फिर 4 घंटे 5 घंटे और कई लोगों को मैंने देखा है और दिन में 7-8 घंटे social media पे ही रहता है तो दोस्तो मैं भी रहता हूं social media पे लेकिन अपने काम के सिलसले में अपने business के सिलसले में मेरा कोई भी personal account नहीं है यहां से मुझे 3 या 4 घंटे सेव हो जाते हैं जिनको मैं productive activities के अंदर utilize कर सकता हूं और काफी दर्शा कहता है कि आपको इतना समय कैसे मिल जाता है research के लिए क्योंकि मैंने अपनी life में जो distractions हैं उनको बहुत कम किया हुआ है social media एक बहुत बड़ी distraction है हमारी life में जिससे हम unproductive काम की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं ना कि productive task की तरफ तो दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको ये tip पसंद आएगी अगर आपको ये tip नहीं अच्छी लगी तो उसके लिए मैं माफी चाहता हूं हर किसी का अपना सोचने का तरीका है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमें unproductive task को cut कर देना चीए जो भी काम हमें अपने लक्षे से भटकाते हैं उन कामों की तरफ हमें ध्यान नहीं देना चीए दोस्तों आपे चौथी tip या चौथा point है कि office में आप like minded people के साथ company बनाईे तो हमेशा आपको office में एक दो लोग ऐसे मिल जाएंगे जो कि stock market में निवेश करते होंगे या अगर मालनी जी आप कोई business भी खोलने की सोच रहे हैं तो उनका भी जो ध्यान है वो entrepreneurship की तरफ होगा तो जब आप like minded people की company में होंगे तो आपका जो ध्यान है किवल अपने लक्षे की तरफ रहेगा आप उनसे discuss कर सकते हैं जो आपको problem आ रही है आप उनके साथ चर्चा कर सकते हैं तो वो लोग आपकी काफी help करेंगे तो इसी तरीके से मैंने भी office में दो लोग ऐसे थे मेरे जो colleagues थे, मेरे friends थे जिनके साथ हम यही चर्चा करते थे कि किस तरीके से करना है, क्या करना है यहाँ पे क्या गल्ती होती है कैसे यहाँ उसको सुधारा जाए तो मैं उनकी गल्तियों से सीखता था वो मेरी गल्तियों से सीखते थे तो यहाँ पे जब दो या तीन लोगों का group बन जाता है, like minded लोगों का, तो वहाँ पे आपको सीखने में बहुत मदद मिलती है, वहाँ पे आप अच्छा करेंगे stock market में, क्योंकि आपको पता होगा, कि दूसरे क्या गलती कर रहे हैं, और दोस्तों जिस समय कि मैं बात कर रहा था, तो हम वीडियो वगएरा तो नहीं देख पाते थे, लेकिन यहाँ पे like minded people का group हमेशा जरूरी होता है, अगर आप YouTube के उपर जुड़े भी हुए हैं, blogs के उपर भी जुड़े हुए हैं, सीखने के लिए, फिर भी मैं आप से अनुरूद करूँगा, कि आप like minded people को जो stock market में निवेश करते हैं, उनके साथ बैट के चर्चा करिए, तो दोस्तों यहाँ पर one to one और face to face interaction की सीख का एक अलग महत्व है, वो भी होनी चाहिए हमारी life में, चाहे हम वीडियो के द्वारा सीखें, ब्लॉक्स के द्वारा सीखें, लेकिन face to face interaction करके भी सीखना बहु पर पांचवा point आता है कि stock market में consistent रहना बहुत महत्वपून है, यहाँ पर consistency का मतलब है कि अगर आप stock market से जुड़े हुआ हैं, तो आप उसके साथ जुड़े रहिए, चाहे आपने trade लिया हुआ है, या नहीं लिया हुआ, चाहे मैं निवेश कर रहा हूँ या नहीं कर रहा दोस्तो stock market एक soap opera की तरह है, जहाँ पर अगर आपने बीच में एक भी serial मिस कर दिया, तो आपको आगे की कहानी शायद ना समझ आए, तो यहाँ पर आपको daily basis के उपर analysis करना जरूरी है, चाहे आप निवेश करें या ना करें, मैं आपको पहले भी बताता हूँ, कि अगर मैं किसी दिन निवेश नहीं करता, या trade नहीं करता, या कुछ भी नहीं करता, कोई action नहीं लेता stock market में, लेकिन मैं उस दिन का analysis जरूर करता हूँ, क्योंकि आपको पूरी picture तभी समझ आएगी, जब आप वहाँ पे consistent basis के उपर market को observe कर रहे हैं, consistent basis के उपर कुछ stocks को देख रहे ह जो दर्शक मेरी swing trading की watch list देखते थे, वो कुछ stocks मेरी watch list में काफी समय तक रहते थे, जब तक वो एक perfect buy signal नहीं देते थे, buy point नहीं आता था, मैं उनको अपनी watch list में रखता था, ICICF bank का मैंने आपको example दिया था, जहां पर double bottom बना था, उसके बाद एक अच्छा move आया, ICICF bank के हमेशा ऐसा नहीं होगा कि आप second half में free होंगे, research करने के लिए, analysis करने के लिए, तो वहां पे दोस्तो मैं क्या करता था, अगर ऐसा कुछ होता था, तो मैं सुभे जल्दी उठ जाता था, अपनी नींद के उपर compromise करता था थोड़ा सा, ताके मेरा analysis सफर ना हो, तो दोस्तो क कुछ भी हो जाए, आंदी आए, तुफान आए, बारिश आए, कुछ भी हो, यहां पर analysis daily का करना बहुत जरूरी है, जो भी analysis आप कर रहे हैं, अगर आप बीच में एक दिन miss कर देंगे, तो आपकी पिछली सारी मेहनत खराब हो जाएगी, क्योंकि आपको पता नहीं उस दि नहीं दे सकते, कि मैं तो office में job करता हूँ, मेरे लिए consistent रह पाना बहुत मुश्किल है, नहीं तो आप वहाँ पे ठीक से सीख नहीं पाएंगे, अब दोस्तो छटे नंबर का point ही आता है, कि जिनके पास limited time होता है, जो working professional है, उनका एक बहुत common excuse होता है, कि हमारे पास यहां स time है, तो आप अभी निवेश मत करिए, पहले सीखना शुरू करिए, दोस्तो अगर आप कोई course करते हैं, मान लिजे आप एक regular course करते हैं, full time course करते हैं, part time करते हैं, correspondence करते हैं, morning college में करते हैं, evening college में करते हैं, या night college में करते हैं, तो जो आपको सीखना है, वो तो आपको सीखन यह उसके अंदर यह फरक नहीं पड़ता कि आप वहाँ पर फुल टाइम जॉब कर रहे हैं या आपके पास समय नहीं है या आप वहाँ पर नाइट कॉलिज में जाते हैं या आप कॉर्रिस्पॉंडेंसे कर रहे हैं तो जो आपको सीखना है वो तो सीखना ही पड़ेगा अग यहाँ पर मैं गलती कर रहा हूं मैं वहाँ पर ट्रेडिंग करता था उस समय कोई जादा प्लैटफॉर्म नहीं होते थे तो मैंने डैरी बनाई हुई थी डैरी के अंदर मैं लिखता था कि आज मुझे स्टॉक को अगर खरीदना है तो मैं यहाँ पर कितने मैं देखे कितना समय लगता है सब चीजों को सीखिए और दोस्तों उस समय जब मैं सीखता था तब उस समय इतना ज़ादा ओनलाइन इंफोर्मेशन एबलेबल नहीं होती थी तो यहाँ पर किताबों के दौरा आपने देखा होगा कि मैंने काफी चीजे किताबों के दौरा ही है क्योंकि वहाँ पर किताबे ही हमारी best friend होती थी परम मित्र होती थी तो मैंने एक library में membership ली हुई थी जहां पर जाके मैं सीखता था उन किताबों को पढ़ता था उन किताबों को issue करा के लेके आता था जब भी मुझे office में समय मिलता था lunch time में उन किताबों को मैं पढ़ लेकिन जिस समय दोस्तो मैंने यह सब सीखा उस समय books आपकी best friend होती थी तो अगर limited time है तो वहाँ पर आप सीखने में उस समय को use करिए जब आप सीख जाएंगे फिर आप trading करिए दोस्तों आपे 7 वी tip यह है कि जब मैं job करता था तब उस समय वह 5 day working होता था मेरा office लेकिन मैं मैंने अपना mindset इस तरीके से fine tune किया था कि मेरा 6 day working है तो वहाँ मैं क्या करता था कि छटा दिन जो है Saturday जो है वो मैं अपने analysis या research में व्यतीत करता था अगर Saturday मैं अपना family time होता था तो मैं Sunday को पूरा दिन अपनी research और analysis में use करता था तो दोस्तों यहाँ पे आपको समय निका गरीब क्यों है वो निर्भर करता है कि वो अपने 24 घंटे का utilization कैसे करता है तो दोस्तों अगर आपका मान लिजे 5 day working है तो एक दिन आप वहाँ पे compromise कर सकते हैं अपनी learning के लिए आप सीखने के लिए एक दिन use करिए अपने mind को इस तरीके से fine tune करिए कि मेरा तो 6 day working है तो जो है अपनी learning में लगा सकते हैं stocks को analyze करने में लगा सकते हैं research करने में लगा सकते हैं दोस्तों एक और महत्यपून बात जो कि मैं आपको अपनी practical experience से बताता हूं कि जब मैं इतना समय लगाता था सीखने में इतना compromise करता था अपना 6 दिन भी मैं व्यतीत करता था सीखने में तो मुझे उस समय जो मुनाफ़ होते थे वो छोटे-छोटे मुनाफ़ होते थे थोड़ा-थोड़ा मुनाफ़ा होता था तो वहां मुझे लगता था कि क्या यहां पे जो समय मैं लगा रहा हूं क्या वो justified है जो मुनाफ़ा मुझे आ रहा है दोस्तों बिल्कुल justified है क्यों लेकिन अगर आप एक full time निवेशक या trader बनेंगे तो आपको बिलकुल भी वो जो time आपने job के दुरान spend किया सीखने में, learn करने में वो आपको लगेगा कि वो तो बिलकुल एक छोटा सा हिस्सा था, यहाँ पे सीखने के लिए बहुत कुछ है, तो दोस्तो हमेशा छोटे से श नाफा भी होगा, लेकिन अगर आप job में हैं तो आपको accept करना पड़ेगा, कि आपके लिए सीखना एक बहुत बड़ा challenge है, एक बहुत बड़ा task है, आप limited समय निकाल सकते हैं सीखने के लिए, उसको निकालने के बावजूद, थोड़ा समय निकालने के बावजूद, अगर आप वहाँ पे consistently profit generate कर रहे हैं, तो आपको खुश होना चाहिए, आपको अपनी पीट थप थपानी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आप उस काम को अप dedicatedly कर रहे हैं, वो अब आपकी एक second source of income बन सकता है, अब दोस्तो बात कर लेते हैं, जो एक bonus tip की मैंने बात की थी जॉब में होते हैं, तो वहाँ पे आप stock market की trading में successful क्यों नहीं हो सकते, उसके पीछे क्या कारण है, दोस्तो उसके पीछे कारण यह है, कि जब आप job में होते हैं, वहाँ पे आपका mindset जो fine tune होता है, वो इस हिसाब से होता है, कि आप एक result oriented person है, जॉब में दोस्तो किसी को को मतलब नहीं है, target पूरा होना चीए, तो वहाँ पे हर काम जो है, result oriented है, अगर मेरा कोई target था, तो वहाँ पे कोई यह नहीं देखता कि मैंने process को follow किया या नहीं किया, वहाँ पे हर कोई यह देखता था, कि आपने आपने कारे को पूरा किया नहीं किया, अब आपने कैसे किय कुछ बाइपास करके किया, कुछ जुगार लगा के किया, दोस्तो जो Bill Gates है, उनका ये मानना है, कि जो company का सबसे टेड़ा काम है, जो सबसे ज़्यादा difficult काम है, जो सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है, वो company के सबसे ज़्यादा आलसी वेक्ति को धेना चीए, क्योंकि आलसी उस difficult काम को बहुत असानी से या कम समय में, या बिना किसी महनत के किस तरीके से किया जाए, वो कोई ना कोई तरीका जरूर ढून लेगा, तो दोस्तो वहाँ पे company में हमारा mindset इस तरह से fine tune किया जाता है, कि हम result oriented होते हैं, लेकिन दोस्तो stock market process oriented है, जिस चीज को काफी लोग acknowledge नहीं करते, कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो में भी इसकी चर्चा की थी, कि आपने जो अपने steps बनाये हुए हैं, जो आपने अपने लिए rules बनाये हुए, stock selection के, entry करने के, exit करने के, आप उनको follow करते रहिए, result की चिंता मत करिए, result हमेशा अच्छा ही होगा, तो दोस्तो job जो है, result oriented है, वहाँ process से कोई मतलब नहीं है, stock market जो है, वो process oriented है, वहाँ पे अगर आपने एक भी गलती कर दी, किसी भी rule को relax कर दिया, या कहीं पे आपने किसी technical setup को देखने में गलती कर दी, तो वहाँ पे आपका loss होना निश्चित है, तो ये गलती सबसे यादा लोग करत अगर आप job में है, तो आपको अपना mindset result oriented रखना पड़ेगा, अगर आप stock market में trade कर रहे हैं, तो आपको अपना mind process oriented रखना पड़ेगा, मैं मानता हूँ ये इतना असान नहीं है, जितना मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे भी ये दिक्कत आती थी अगर आप एक result oriented mind के साथ job कर रहे हैं, अगर आप उसी result oriented mind के साथ stock market में trading करेंगे, तो वहाँ पे सफलता की संभावना बहुत कम है, लेकिन अगर आप अपने mind को switch कर लेंगे, process oriented कर लेंगे, कि मुझे इस process को follow करना है, result मेरा जरूर अच्छा होगा, तो वहाँ पे आप stock market म जरूर कामयाब होंगे, इस विशय के उपर मैं एक dedicated video जरूर बनाऊंगा, क्योंकि ये बहुत महतपून concept है, क्योंकि अगर आपका mind एक job के अंदर result oriented है, दूसरी job के अंदर process oriented है, तो वहाँ पे गलती होने की संभावना ज़ादा रहती है, अगर आप एक business भी करते हैं, तो आपका mind जो है normally, वो एक result oriented होता है, ना कि process oriented, इसलिए दोस्तों इस चीज़ को balance out करना बहुत जरूरी है, जिसकी चर्चा हम एक आने वाले वीडियो में करेंगे, विस्तार से करेंगे, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस विशय के उपर वीडियो बनाऊं, तो नीचे दिएग मैं बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूंगा कि आपने last point तक इसको देखा, क्योंकि आप पूरा concept समझना चाते हैं, सीखना चाते हैं, हो सकता है, बीच में कोई एक आदा point हो, जो आपके लिए relevant ना हो, पर दोस्तों यहाँ पे पूरे concept को 360 degree सीखना बहुत जरूरी है, त अभी आप stock market को सीख पाएंगे, दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको आज का वीडियो पसंदा होगा, यदि यह वीडियो आपको पसंदा है, तो आप इस वीडियो के नीचे दिखाएगे, like आइकन को ज़रूर क्लिक करें, ताकि मुझे पता लगता है कि आपको कौन से वि इस वीडियो के एक disclaimer भी है, जो कि आपको इस समय अपनी screen पे दिख रहा होगा, यह वीडियो मैंने सिर्फ एक education और information purpose के लिए बनाया था, यहाँ पर मेरी आपको किसी भी तरह से कोई suggestion सला या राय नहीं है, कि आप किसी भी stock में, market में buy sell या hold की position बनाए, किसी भी निवेश कि अपकी